नमस्कार दोस्तों, मैं अवनीश एक बार पुनः सुनील क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि वनडे एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग हम लोग अपनी कोचिंग को चला रहे थे, उसी में हमारी क्लासेस चल रही थी कंटिन्यू वेज में। तो अभी आप लोगों को मैं अनुसूचियां लेके आया हूं, क्योंकि वनडे एग्जामिनेशन में जो है अनुसूचियों से दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं और कहां-कहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं जो ट्रिक बेसिस पे मैं लेके आया हूँ कि उसमें ट्रिक से आप याद कर सकते हो अनुसूचियों को। साथ ही साथ आप जो है पूरा पूरा फुल फॉर्म, पूरे फुल वे में भी आप जान सकते हो कब उसका संशोधन हुआ, किस सन में हुआ, किस कारण से हुआ, समवर्ती सूची में कितने विषय हैं, राज्य सूची में कितने विषय हैं और केंद्र सूचियों में कितने विषय हैं। तो सूची से संबंधित जो भी क्वेश्चन रहेगा आपका एक भी छूटेगा नहीं इस क्लास से। मैं ये पूरी कोशिश करूंगा कि वनडे में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप तक मैं पहुंचाऊं, ठीक है। उसी के अंदर मैं अनुसूचियों को अब शुरू करता हूं कि अनुसूची में पहले ट्रिक देख लेते हैं हम लोग कि ट्रिक क्या बनाई गई है। हम लोगों ने ट्रिक एक बनाया है जिससे कि थोड़ा सा याद करने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि एग्जाम टाइम में क्या होता है हमको माइंड पे क्लिक नहीं करता है क्वेश्चन कि आ, ये किस अनुसूची में है। पूछ दिया जाता है कि दल बदल कानून किस अनुसूची का विषय है, तो अब सोचना पड़ता है कि दल बदल कानून कहाँ गया, दल बदल कानून क्या था। तो दल बदल कानून जब मैं पढ़ाऊंगा तब भी आपको समझ में तो आएगा, मगर साथ में ट्रिक के साथ आप याद रखो कि दल बदल दस में है, दल बदल दस, दस दल, दस दल, ऐसे याद कर सकते हो दल बदल। अगर आपसे पूछा जाएगा अनुसूचियां हमारी किस विषय में है या हमारी शक्तियां का विभाजन जो है किस अनुसूची में किया गया है, तो किस में किया गया, सातवें में किया गया। तो ये एक हम लोगों ने ट्रिक बनाई कि हाँ ये ट्रिक से आप थोड़ा सा सिंपल वे में उसको याद रख सकते हो और सरल तरीके से याद करते हो। क्या है ट्रिक, देखिए। आरपीएस ने सीटों के लिए एससी और एसटी के साथ शक्ति की भाषा बोली। आरपीएस ने सीटों के लिए, आप जानते हो सीटों की ही मारामारी होती है हमारे देश में, है ना, सीटों की ही मारामारी है, तो सीटें तो कोई नहीं भूल सकता और कोई अपनी सीट छोड़ता भी नहीं है, चाहे वो हम प्राइमरी क्लास में पढ़ रहे हो और चाहे अपर क्लास में पढ़ रहे हो और चाहे नेता बन जाए और चाहे अभिनेता बन जाए, कोई भी सीट अपनी नहीं छोड़ना चाहता। तो क्या हुआ, आरपीएस ने सीटों के लिए एससी और एसटी के साथ शक्ति की भाषा बोली। शक्ति मतलब सख्त रूप से, है ना, शक्ति की भाषा बोली कि उठ जाओ, है ना, ऐसे कोई बोलेगा ना कि खड़े हो जाओ, तो वो क्या हुआ, सख्त लहजा होता है, तो शक्ति की भाषा बोली। उनकी भूमि को, उनकी भूमि को दलदल बनाकर पंचायतों और नगरों को दे दिया। बस इतनी सी भाषा है। आरपीएस ने सीटों के लिए एससी एसटी से शक्ति, क्योंकि आपको पता होगा एससी और एसटी जो कास्ट थी बहुत दबी कास्ट थी, ठीक है, दबी कुचली कास्ट मानी जाती थी। तो उनको क्या किया, उसी से हमने क्या किया, ट्रिक को बनाया कि आरपीएस ने सीटों के लिए एससी और एसटी के साथ शक्ति की भाषा बोली, ठीक है, शक्ति की भाषा का प्रयोग किया किसने, आरपीएस ने।
तथा उनकी भूमि को दलदल बना दिया। उनकी भूमि को क्या कर दिया? दलदल बना दिया और पंचायतों और नगरों को दे दिया। दलदल बनाया भूमि को, जो अनुपजाऊ थी भूमि उसको क्या कर दिया? दलदल बना दिया। दलदल बना के नगर पंचायतों पंचायतों को दे दिया और किसको दे दिया? नगर निगमों को दे, नगर निकायों को दे दिया। तो अब देखते हैं इससे हमारा क्या क्या चीजें निकल के चली आती हैं। जो हमारा ट्रिक है इसी पे हम सारा के सारा आपको अनुसूचियां पढ़ा देंगे। जैसे आर, आर से क्या बनता है? राज्य, राज्य एवं संघ। इसके बारे में जो बताया गया है वो अनुसूची पहली में बताया गया। फर्स्ट अनुसूची में हमारा जो है राज्य और संघ के बारे में बात की गई है कि राज्य में जैसे कितने, हमारे राज्य कितने, 28 इस समय राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो अगर इसमें भी किसी को ऐड कर दिया, जैसे दादरा नगर हवेली है, सिलवासा है, इसको ऐड करके एक पहले कितने थे, पहले कितने थे, 29 राज्य 7 केंद्र शासित प्रदेश, अभी कितने, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। कौन सा केंद्र शासित और प्रदेश है? लद्दाख, ठीक है, लद्दाख, लद्दाख उसकी राजधानी क्या है? लेह है, ठीक है। एक केंद्र शासित प्रदेश वो है और एक जम्मू एंड कश्मीर है जिसकी राजधानी क्या है? जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी क्या है? श्रीनगर है, ठीक है। तो वो हो गया। तो अगर किसी राज्यों के कम ज़्यादा या उनके क्षेत्र में कुछ भी परिवर्तन होता है तो राज्य अनुसूची के विषय में ये आता है। राज्य और संघ, संघ मतलब केंद्र, केंद्र के विषय की बात करते हैं। ये कौन सी सूची है? पहली अनुसूची है। तो रा, आर मतलब राज्य, राज्य और संघ की अगर बात कहाँ की जाती है? पहली अनुसूची में की जाती है। दूसरा आते हैं हम, दूसरी क्या, प्रतिष्ठित पदों का पी, पी मतलब प्रतिष्ठित पदों के पद, पदाधिकारियों के भत्ते। अब पदाधिकारियों के भत्ते मतलब प्रतिष्ठित पदाधिकारी कौन कौन हो गए? हमारा कौन हो गया? हमारा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश हो गया, हमारे सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश हो गए, और हमारे कौन हो गए? हमारे लेख महालेखा कैग हो गए, ठीक है। ये लोग क्या है, उच्च पदों के पदाधिकारी है ना। तो इनके जो भत्ते, वेतन और भत्ते होते हैं वो कहाँ होते हैं? अनुसूची 2 में बात की गई है। अनुसूची 2 में बात की गई है कि इनके वेतन भत्तों की जो बात की पदाधिकारियों के, जो इनको भत्ते दिए, भत्ते भत्ते कई प्रकार के होते हैं। जैसे आपको पता होगा कि ट्रेवल अलाउंस दिया जाता है, है ना, डीए दिया जाता है, फ़ोन करने के लिए उनको अलग से पैसा मिलता है, ट्रेन से चलने के लिए अलग पैसा, हवाई टिकट से अलग के लिए पैसा, बिजली के लिए अलग, पानी के लिए अलग, तो सब भत्ते होते हैं ये सब। हाउस अलाउंस जो होता है रहने के लिए, रेंट के लिए, वो अलग भत्ता मिलता है, ठीक है। तो ये इनको गाड़ियां अलग मिलती हैं, तो हर चीज़ का अलग अलग भत्ता होता है। तो ये भत्ते की जो बात की, प्रतिष्ठित पदों पर पदाधिकारियों के लिए जो भत्ते की बात की गई है वो किस में की गई? अनुसूची 2 में बात की गई है। तो ये आपका हो गया, पी से क्या हो गया? प्रतिष्ठित पदों के लिए भत्ते, ठीक, अनुसूची 2 में बात की है। अब हम आते हैं एस पे। एस क्या है? शपथ। शपथ कैसे? शपथ क्या लेंगे, शपथ में क्या शब्द होंगे, क्या बोलेंगे, जो हमारे जो हैं प्रधानमंत्री क्या बोलते हैं, मैं भारत का प्रधानमंत्री या मैं उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री। तो ये जो पद होते हैं, ये जो शपथ लेने का तरीका होता है, अभी आपको पता होगा हमारे उनचासवें जो है यू यू ललित साहब हुए सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश साहब। तो ये जो शपथ लेने का होता है ये कैसे होता है? ये जो होता है ये हमारा अनुसूची तीन में बात की गई है कि शपथ जो लेना है वो किसमें है, अनुसूची तीन में। तो आर पी एस तीनों चीजें क्लियर हो गई। और आप देख रहे होंगे ये तीनों विषय जो हैं एक दूसरे से कनेक्टेड है। राज्य और संघ, जब राज्य होगा, जब संघ होगा तभी क्या होंगे, पद होंगे, पद प्रतिष्ठित पद होंगे। जब राज्य होगा, भाई राज्य होगा संघ होगा तभी तो I S P C S I I P S होंगे। तब राज्य का संबंध अगर है तो केंद्र राज्य का अगर है तो अभी तो ये पद होंगे। अच्छा पद होंगे तो क्या लेंगे वो, जब पद होंगे तो क्या लेंगे, शपथ भी लेंगे। कोई भी अधिकारी हुआ, कोई भी छोटा हुआ, हम कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट होता है तो वो यही शपथ लेता है ना कि मैं अपने कर्तव्यों का जो निर्वाह है वो पूरी दृढ़तापूर्वक करूंगा, है ना। मगर करता कितना है वो उसकी अंतरात्मा पे निर्भर करता है कि वो कितने अपने कर्तव्यों का निर्वाह कर रहा है, ठीक है। तो आप देखिए ये तीनों एक दूसरे से मिलते हैं क्योंकि एक एक दूसरे की इनको जरूरत है। राज्य होगा तो प्रतिष्ठित पद होंगे, प्रतिष्ठित पद होंगे तो क्या होंगे, वो सब पद, अगर पदाधिकारी होंगे, पदाधिकारी होंगे तो शपथ लेंगे। तो ये तीनों के तीनों एक दूसरे से मिलते हैं, इसीलिए इनको हमने आर पी एस कह दिया। तो आर पी एस हमको लग रहा है ये क्लियर हो गया होगा कि राज्य, संघ, प्रतिष्ठित पद और शपथ होगी। अब देखिए चौथा आता है सीटों के लिए, है ना, हमने बनाया सीट। तो सीटें जो होती हैं ये राज्य जो सभा होती है हमारी, क्योंकि हमारे संसद में कितने हैं, तीन पार्ट है ना, कौन कौन है, राज्यसभा उच्च सदन होता है, लोकसभा निम्न सदन, और कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। तो राज्य जो आपको पता होगा कि लोकसभा में क्या होता है, निर्वाचित होते हैं लोग, है ना, हमारे निर्वाचित सदस्य होते हैं। और लोक राज्यसभा में क्या होता है कि निर्वाचित मनोनीत दोनों ही होते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि राज्यसभा में जो सीटों का आवंटन होता है राज्य और केंद्र के द्वारा, केंद्र शासित प्रदेशों के द्वारा, ठीक है, राज्यों के राज्यों में क्या होती है, राज्य विधानसभा होती है, है ना, और केंद्रों में क्या होते हैं, कुछ केंद्र भी ऐसे हैं जहां पे विधानसभाएं हैं, आपकी पांडिचेरी और कहां पर हैं, दिल्ली में, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। तो सीटों का आवंटन, जो राज्यसभा में सीटों का आवंटन होता है वो अनुसूची चार में इसका वर्णन किया गया है। किसमें, राज्यसभा की सीटों के, ठीक है, लोकसभा की सीटों की नहीं बात हो रही है, याद रखिएगा। राज्यसभा की जो सीटें होती हैं उनके सीटों का जो आवंटन होता है वो अनुसूची चार में उसकी बात की गई है कि यहाँ देखिए लिखा भी है, राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यसभा, ठीक है, राज्यसभा में राज्यसभा से ही जो चुने जाएंगे लोगों का, जो राज्यसभा में सीटों सीटें कितनी किसको दी जाएंगी, ये सबसे ज्यादा सीटें किससे हैं, किस प्रदेश से हैं, आपके उत्तर प्रदेश से। कितनी सीटें, इकतीस सीटें हैं राज्यसभा में, ठीक है। और सबसे कम आप लोग कमेंट में बताइएगा। ठीक, अब हम आते हैं पांचवी अनुसूची पे, क्योंकि आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि पहला जब हमारा संविधान बना था तो हमारी अनुसूचियां कितनी थी, आठ थी। ठीक, फिर बाद में कितनी को ऐड कर दिया गया, चार, तो मिलके कितनी हो गई, बारह, मतलब आठ चार बारह। तो हमने क्या किया, आठों को इधर एक बार लिख दिया। आठ अनुसूचियां हमारी देखिए है, हमने तीन को इस तरह साथ में लेके पढ़ा, फिर चौथी अनुसूची, अब पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं, और जो बाद में जो संविधान संशोधन करके बनाई गई चार अनुसूचियां उनको हमने अलग लिखा और इसके बारे में भी मैंने लिखा है, अभी आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो अब हम आते हैं एससी और एसटी के पास, क्योंकि हमने जो ट्रिक बनाई वो आरपीएस ने सीटों के लिए एससी और एसटी के एससी और एसटी के साथ। अब देखिए एससी एसटी के क्या, आपको पता है कि हमारा जो अतीत रहा है उसमें एससी एसटी को बहुत निम्न माना जाता था, बहुत ही नीचा माना जाता था। जब हम शिक्षित होने, क्योंकि शिक्षा का अभाव था बहुत ही ज़्यादा, मैं तो था नहीं, आप भी नहीं रहे होंगे, तो मैं तो ये नहीं जान सकता कि पहले क्या था, क्या चीज़ बताया गया, क्या नहीं बताया गया, मगर शिक्षा या बहुत ही उच्च रही होगी या बहुत ही निम्न रही होगी। एक ही एक कारण हो सकता है कि इनके ऊपर इतना शोषण हुआ, इतना दबाव बना, तो वो उसके लिए क्या किया, संविधान में बाबा साहेब ने जो है एससी एसटी उत्थान के लिए उपबंधों का एक नियम बनाया। क्या बनाया उसको हम देखते हैं अनुसूचियों में। तो पांचवी अनुसूची जो है वो अनुसूचित जाति मतलब एससी और एसटी अनुसूचित जनजाति के लिए क्षेत्रों का प्रशासन और उपबंध दिया। क्षेत्रों का प्रशासन और उपबंध दिया कि इनको इस क्षेत्र में इनका प्रशासन और उपबंध रहेगा। मतलब आप जानते होंगे कि एज अ रिजर्वेशन कि इनको इस कुछ क्षेत्र आवंटित हो गए कि हाँ अगर सीटें रहेंगी, आप देखते होंगे कि ट्वेंटी वन है ना, इक्कीस परसेंट और जो है सत्ताईस परसेंट जो रिजर्वेशन दिया गया है वो कैसे दिया गया है, इसी इसी के उसमें दिया गया है, ठीक है, कि उनको भी एक पद एक स्थान हासिल हो जाए, ठीक है। तो ये क्या है, अनुसूचित जात और अनुसूचित जनजाति के लिए क्षेत्रों का प्रशासन और उपबंध दिया गया, इसकी बात की गई। मतलब संपूर्ण भारत में, संपूर्ण भारत में जो है वो एससी और एसटी के लिए क्षेत्रों का प्रशासन और उपबंध की बात की गई है, किसमें, अनुसूची पांच में। अच्छा, अनुसूची पांच और मैंने ये बनाया एरो, इसका अर्थ ये है कि ये दोनों साथ में लेके पढ़ी जाती हैं अनुसूचियां। पांच और छह को आप क्या करेंगे, साथ में लेके पढ़ेंगे। पांच में क्या है, पूरे भारत की बात की गई एससी एसटी के लिए, और छह में क्या है, कुछ राज्यों के लिए। कुछ राज्यों के लिए मैं बताऊं, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। तो आप बना सकते हो एटीएम, एटीएम सबके पास होगा, एटीएम मशीन भी सब जानते होंगे, एटीएम स्क्वायर, ये देखिए एटीएम स्क्वायर कैसे, ए फॉर देखिए असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के लिए जनजातियों के लिए विशेष उपबंध किया गया है। इन इन चार राज्यों की जनजातियों के लिए कहां पड़ते हैं? ये पूर्वोत्तर हमारे राज्य हैं। अगर हम भारत का नक्शा बनाते हैं, मैप बनाते हैं, तो देखिए ये ये जो होते हैं ये पूर्वोत्तर के राज्य हैं, है ना। तो यहां पे कहीं असम होगा, फिर क्या होगा हमारा मिजोरम भी यहीं कहीं आएगा, है ना। फिर क्या आएगा, त्रिपुरा भी यहीं कहीं लटका मिलेगा, और क्या है मेघालय, मेघों का शहर मेघालय। तो अगर आप ये चारों राज्यों को याद रखेंगे तो यही जो है पूर्वोत्तर के राज्य हैं। क्यों? सेवन सिस्टर के राज्य है ना, सेवन सिस्टर यही तो कहलाते हैं पूर्वोत्तर के राज्य। याद रखिएगा, क्वेश्चन भी आया था सेवन सिस्टर में कौन नहीं सम्मिलित है, तो आपको ये पता होना चाहिए। मैप उठाइएगा, देखिएगा, पूर्वोत्तर के जो राज्य है सेवन प्लस वन कहलाते हैं, ठीक है, सेवन प्लस वन कहलाते हैं, ठीक है। तो इसी में से जो है हमने ट्रिक बनाया एटीएम। क्या बनाया है ट्रिक इसकी? एटीएम बनाई है। कैसे बनाई है ट्रिक एटीएम कि देखिए असम, ए से असम, ठीक, उसके बाद टी से त्रिपुरा, ठीक है, टी से त्रिपुरा, त्रिपुरा हो गया, टी से त्रिपुरा, एम से मेघालय और एम से मिजोरम। अब एम को क्या कर दिया हमने, स्क्वायर, ए टी एम का स्क्वायर कर दीजिए, बस आपको क्लियर हो जाएगा, ए टी एम स्क्वायर। याद रखिएगा, ए से असम, टी से त्रिपुरा, ठीक, टी से त्रिपुरा और एम से क्या हो गए, दो राज्य हमारे हो गए, एक तो हो गया मिजोरम और दूसरा क्या हो गया, मेघों का शहर मेघालय, ठीक है, ठीक। अब इन पांच और छह, पांचवी और छठी अनुसूची को आप इस तरह पढ़ सकते हैं कि अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए के लिए क्षेत्रों का प्रशासन एक उपबंध जो सिर्फ है वो पांचवी में किया गया है। और चार राज्य एटीएम याद रखिएगा, एटीएम स्क्वायर याद रखिएगा, असम, मेघालय, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, इन चार राज्यों को याद रखिएगा। इनकी जनजातियों के लिए विशेष उपबंध की बात की गई छठी अनुसूची में, ठीक। इतनी चीजें आप लोगों को क्लियर है। अब मैं अगले टॉपिक पे चलता हूं। अगली अनुसूची कौन सी है? अगली अनुसूची हमारी है सातवीं अनुसूची, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन इस अनुसूची से बनते ही बनते हैं, हर पेपर में आप जाएंगे। शक्तियों का विभाजन, अब देखिए हमारा, देखिए आरपीएस ने सीटों के लिए एससी और एसटी इतना हो गया के साथ शक्ति। अब शक्ति की बात आ गई नहीं, तो शक्तियों का विभाजन, शक्तियों का विभाजन कैसे हुआ हमारे संविधान में? देखिए एक शक्ति है संघ की शक्ति, संघ मतलब केंद्र की शक्ति। दूसरी शक्ति आती है राज्य की शक्ति, राज्य मतलब एक छोटा सा एरिया जो भारत के अंदर, क्योंकि भारत क्या है, राज्यों का समूह है, तो छोटे छोटे राज्यों से मिलकर क्या हुआ है, एक देश का निर्माण हुआ है। तो वो क्या हो गया, संघ की शक्ति, मतलब पूरे भारत में जो केंद्र पे राज करता है उसकी शक्ति, और उसके बाद छोटे राज्यों में जो राज करते हैं उनकी शक्ति, और फिर दोनों के मिला की शक्ति, मतलब उसको कहा जाता है समवर्ती, ठीक है, समवर्ती सूची। ठीक, तो तीन प्रकार की सूचियां हैं। पहली कौन सी है, संघ सूची, दूसरी कौन सी राज्य सूची, और तीसरी कौन सी है, समवर्ती सूची। हुआ क्या कि कुछ परिवर्तन हुए, कुछ संशोधन हुए, संविधान संशोधन, 101वां संविधान संशोधन हुआ, ठीक है, कुछ संशोधन हुए जिसमें क्या हुए, इनकी अनुसूचियों से जो है वो कुछ प्रावधान किए गए थे उनको कम कर दिया, कुछ दिए गए थे अधिकार दिए गए थे कम और ज्यादा किए गए। जैसे सम, जो केंद्र की सूची थी, संघ सूची, पहले उसमें सत्तानवे विषय थे। सत्तानवे विषयों पर जो है कानून बनाने का अधिकार जो था वो किसके पास है, केंद्र के पास था। एक विषय जो है वो बढ़ा दिया गया है, उसमें अब अट्ठानवे विषय हो गए। याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन बन सकता है वनडे में कि संघ सूची में कितने विषय हैं, अभी अट्ठानवे विषय हैं संघ सूची में। जैसे अब अट्ठानवे विषय हैं तो किस पे किस पे कानून बना सकती है, सबसे पहले आपका रेलवे, डाक, देखते हैं कभी राज्य कभी उस पर कानून बनाता है क्या, है ना। वित्तीय मामले, वित्त का जो होता है राज्य हमेशा चिल्लाया करता है हमको इतना बजट चाहिए, इतना बजट चाहिए, मगर जितना केंद्र बजट देता है उतने पे ही संतोष करना पड़ता है राज्यों को। मांगते हैं, हाँ, देवी आपदा अगर आ जाती है कि कोई ऐसा आपदा कोई हो गई, बाढ़ आ गई या फिर भूस्खलन हो गया या बादल फट गया, तो ऐसी चीजों के लिए केंद्र एक अलग बजट रखता है, एक अलग बजट रखता है और उसमें से उनको पैसा देता है, मगर वो भी अधिकार क्या है, सेंट्रल के पास है। उसके बाद सेना, हमारी चाहे थल सेना हो, चाहे जल सेना हो, चाहे वायु सेना हो, इस सारे के सारे केंद्र के पास, ये संघ सूची के विषय में आते हैं, ठीक है, ठीक है, ये सारे संघ सूची के विषय हैं। ठीक, कर जो होते हैं, जैसे इनकम टैक्स जो आप देते हैं, जो लोग नौकरी करते हैं वो इनकम टैक्स देते हैं, तो क्या है, संघ का विषय है, ठीक है। उसके बाद फिर बाद जीएसटी आया, जीएसटी क्या थी ये अलग बात है, जीएसटी में भी एक आईजीएसटी लगता है, एक एसजीएसटी लगता है, ठीक है। जीएसटी के भी प्रकार हैं, उसमें भी स्लैब डिवाइड हो गई है ना, तो स्लैब के अकॉर्डिंग जीएसटी लगती है, उसमें भी बंटवारा होता है केंद्र और राज्य के बीच में। मगर जो शक्तियां प्राप्त हैं उस संघ के पास, वो कौन कौन से, वो अट्ठानवे विषयों पे जो है नियम कानून बनाने का अधिकार संघ को है। तो ये अट्ठानवे विषय जो है ऐसे ही आते हैं कि जो रेलवे हो गया, आपका डाक हो गया, एयरलाइंस हो गया, उड्डयन डिपार्टमेंट जिसे आप कहते हैं, सड़क परिवहन हो गया, तो जहाज जो हमारे आ, पानी के जो जहाज होते हैं जो है ना, तो वो सब क्या हो गए, ये सब संघ के विषय। अब राज्य पे आते हैं। राज्य में क्या था कि राज्य सूची में पहले छाछठ विषय थे, कितने थे, 66 थे, अभी कितने हो गए, इकसठ हो गए। कितने हो गए, इकसठ।
राज्यों के पास इकसठ हैं। कितने? इकसठ। इकसठ पे वो कानून बना सकता है, ठीक है। इकसठ विषयों पे राज्य कानून बना सकता है, जैसे शिक्षा हो गया, जैसे जनसंख्या नियंत्रण हो गया, ये सब क्या है, राज्य के विषय है। वन हो गया, वन आप वन नीतियाँ, वन नीति आई है उसको भी पढ़ लीजिएगा, 2021 में आई है वन नीति, तो उसको भी आप क्या करिएगा, पढ़ लीजिएगा। तो वन हो गया, वन आच्छादन हो गया, इन सब पे कानून कौन बना सकता है, राज्य बना सकता है, ठीक है। शिक्षा पे, है ना। पुलिस प्रशासन हो गया, इस ये कैसे राज्य के विषय होते हैं, ये राज्य के विषय होते हैं। प्रशासनिक जो सेवा, राज्य लेवल की प्रशासनिक सेवा, जैसे यूपीपीएससी हो गई, ये क्या होते हैं, राज्य की सेवाएं होते हैं। और यूपीएससी ये केंद्र संघ की सेवाएं होती हैं, ठीक है। तो इस पे कानून राज्य जो होता है, राज्य विषयों में इकसठ विषय हैं, इस पे कानून राज्य बनाता है। अब आता है समवर्ती सूची, इसमें पहले सैंतालीस विषय थे, अभी कितने हो गए, बावन। सैंतालीस थे, बावन हुए, मतलब पांच बढ़ गए। पांच कौन कौन से बढ़ गए, जैसे जनसंख्या नियंत्रण, वन, नाप तौल, ये क्या हो गया, समवर्ती सूची में के विषय हो गए, नाप तौल हो गया, ये सारे के सारे क्या हो गए, प्रशासन, ये सारे के सारे जो हो गए ये समवर्ती सूची के विषय हो गए। पांच जो है विषय बढ़ गए हैं, सैंतालीस से अब क्या हो गए, बावन हो गए। प्रशासन हो गया, जनसंख्या नियंत्रण हो गया, वन आच्छादन हो गया, नाप तौल हो गया, ये सब कि, किसके विषय हो गए, ये समवर्ती सूची के विषय। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा कि अगर किसी विषय पे राज्य ने कोई कानून बनाया, समवर्ती सूची की बात कर रहा हूं, और उसी पे केंद्र ने कानून बना दिया, ठीक, कृषि जो है वो राज्य सूची का विषय है, केंद्र सूची का विषय नहीं है, जिस पे कानून, कृषि कानून केंद्र ने बना दिया था और उस पे हो हल्ला हुआ था, एक सालों तक किसान बेचारे परेशान हुए थे, सड़कों पे जिए थे, कई किसान मर गए। तो वो राज्य सूची का विषय, कृषि जो है राज्य सूची का विषय है, केंद्र सूची का विषय नहीं है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है उसको कानून नहीं बनने दिया, ठीक है, उस पर स्टे लगा दिया था। तो अगर किसी समवर्ती सूची की मैं बात कर रहा था कि समवर्ती सूची में अगर किसी कानून, किस कोई कानून बना दिया राज्य ने और फिर उसके बाद उसी विषय पे जो है केंद्र ने कानून बना दिया, तो जो कानून पारित होगा, जिस दिन से केंद्र कानून बना देगा उस दिन से राज्य के कानून समाप्त हो जाएंगे और केंद्र के कानून ही मान्य होंगे। ये चीज आप याद रखिएगा कि राज्य समवर्ती सूची में ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि केंद्र के कानून मान्य होते हैं राज्य के। तो अब अब हम आते हैं, ये हो गई हमारी सूचियों की बात। याद रखिएगा संघ सूची में अट्ठानवे विषय हैं। संघ के पास कितने विषय हैं? संघ के पास अट्ठानवे हैं। राज्यों के पास कितने विषय हैं? राज्य के पास इकसठ विषय हैं। और समवर्ती सूची में जो है उसमें कितने हैं? समवर्ती सूची में जो है हमारे हैं वो बावन है। इसमें पांच विषय इसमें बढ़े हैं और एक इसमें बढ़ा हुआ, ठीक है।
इसमें जो राज्य सूची का जो एक सौ, एक सौ एकवां संविधान संशोधन हुआ था उसमें जो है एक विषय जो है, जो विषय कम हुए हैं इसके छाछठ से इकसठ हुआ है, वो एक सौ एकवें संविधान संशोधन में हुआ था। अच्छा, आगे चलते हैं। अब आता है हमारा आठवां, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। आठवीं अनुसूची क्या है? भाषा से संबंधित है। भाषा, जब हमारा संविधान बना था तो हमारे संविधान में चौदह भाषाओं के उल्लेख किया गया था, मगर अभी कितनी भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं हैं। कौन कौन सी भाषाएं कब कब जोड़ी गई, यहां से क्वेश्चन बन के आता है। तो आप जानते रहिए कि जो पहली बार जो संविधान संशोधन हुआ ये कब हुआ, ये हुआ, ये कब जोड़ा गया, भाषा को जोड़ा गया, ये आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहली बार जो भाषा बनी जोड़ी गई थी वो 1967 में जोड़ी गई थी। कब जोड़ी गई थी? उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ी गई थी। कौन सी भाषा थी वो? सिंधी थी। कौन सी थी? सिंधी। सिंध प्रांत में बोली जाली भाषा सिंधी थी। क्या थी? सिंधी। ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइनटी टू में तीन भाषाएं जोड़ी गई। कोंकणी, जो कोंकणी कहाँ पे बोली जाती भाषा, कोंकणी कहाँ पे बोली जाती? कोंकणी जो आपकी है वो बोली जाती कोंकण क्षेत्र, जो गोवा महाराष्ट्र का जो समुद्र तट का एरिया है वहां पे कोंकणी भाषा बोली जाती है। उसके बाद मणिपुरी, कहाँ? मणिपुरी, ठीक है, मणिपुरी भाषा। और फिर लास्ट आती है नेपाली, मणिपुर में बोली जाती है मणिपुरी और आती है नेपाली। ठीक, नेपाली भाषा जो थी, ये जो है तीन भाषाएं उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई। ठीक, अब चौथी चौथा जो था वो क्या था? दो हज़ार चौदह आया, दो हज़ार चार, माफ करिएगा, दो हज़ार चार, इसमें भी कुछ भाषाएं जोड़ी गई। और इसके बाद जो है कितनी भाषाओं की संख्या हो गई? चौदह थी, एक पंद्रह होगी, सोलह, सत्रह, अट्ठारह हो गई, अट्ठारह हो गई। अभी आपकी जो है वो चार भाषाएं और जोड़ दी जाएंगी। कौन कौन सी थी? मैथिली, मैथिली जो मिथिला बिहार में बोली जाती है मैथिली भाषा। उसके बाद संथाली, इस भाषा को याद रखिएगा, क्यों? क्योंकि हमारी जो राष्ट्रपति हैं श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी संथाली ही भाषा से आती है, संथाली भाषी हैं। कहाँ संथाली कहाँ इससे बोली जाती है? उड़ीसा राज्य में बोली जाती है, तो संथाली जनजाति से आती हैं, इसलिए इस भाषा को जरूर याद रखिएगा। ये उन दो हज़ार चार में जोड़ी गई थी और किस नंबर की भाषा है? बीसवीं नंबर की। कौन सी है? बीसवीं भाषा है, इसको भी याद रखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हो सकती है। उसके बाद क्या थी? डोगरी, पहाड़ी भाषा है ये। और लास्ट में जो जोड़ी गई बोरो, कौन सी? बोडो, बोडो, ये बाईसवीं भाषा है। तो पूछ लिया जाता है कि बाईसवीं भाषा कौन सी है, तो बोडो। अगर राष्ट्रपति के परिवेश में पूछ लिया जाता है परिवेश में क्वेश्चन, तो कौन सी बीसवीं भाषा थी, कौन सी? संथाली। तो भाषाएं इतनी हो गई आपके। ये जो मूल जब हमारा anusuchiyan बनी थी, जो आठ anusuchiyan थी, ये आठ की आठ आपकी खत्म हो गई। ठीक, अब हम आते हैं कि जो है संविधान का जब क्या हुआ, क्योंकि अभी इस समय कितनी है, बारह अनुसूचियां हैं, तो चार अनुसूचियां जोड़ी गई, वो कौन कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई। तो हमारी ट्रिक देखिए आप, आरपीएस ने सीटों के लिए एससी एसटी के साथ शक्ति की भाषा बोली, तो हमारा जो है आठ यहां ऊपर खत्म, ठीक, आठ यहां नीचे इधर खत्म, आठ हमने यहां से खत्म कर दिए और आठ इधर से हमने खत्म। अब हमारे पास बचे चार, जो हम आपको बताने जा रहे हैं कि चार क्या है। उनकी भूमि को दलदल बनाकर पंचायतों और नगरों को दे दिया। किसकी? एससी एसटी की भूमि को दलदल बनाकर पंचायतों और नगरों को दे दिया। तो अब हम चलते हैं कि क्या थी, इसको थोड़ा सा इरेज कर देते हैं, ठीक। ये चीज याद रखिएगा कि बाईसवीं भाषा बोडो है, बीसवीं भाषा दो है संथाली है। उसके बाद कब कब भाषाएं जोड़ी गई, 1967 में जोड़ी गई, उसके बाद उन 1992 में जोड़ी गई, उसके बाद 2004 में जोड़ी गई। लास्ट टाइम 2004 में जोड़ी गई भाषा बोडो थी। चार भाषाएं साथ में जोड़ी गई, अब 22 भाषाएं हैं। कौन सी अनुसूची में भाषा का उल्लेख है? तो आठवीं अनुसूची में है। ये भी एक इंपॉर्टेंट है। अब हम चलते हैं नौवीं अनुसूची। नौवीं अनुसूची जो है भूमि सुधार से संबंधित है। तो 11 जनवरी आ, कहा जाता था कि भूमि सुधार एक ऐसा अनुसूची थी जिसमें जो है संविधान संशोधन नहीं किया जा सकता था, मगर 11 जनवरी 2007 को सर्वोच्च पीठ ने जो है हमारी सर्वोच्च न्यायालय ने कहा अगर ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर होता है इसमें तो इसकी भी सुनवाई की जा सकती है। तो याद रखिएगा कि किस, सबसे पहले ये क्वेश्चन बन सकता है कि भूमि सुधार संबंधी जो अनुसूची 9 में किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई, तो प्रथम संविधान संशोधन 1951 में हुआ था। यहाँ देखिए मैंने लिखा है कि 1951 में प्रथम संविधान संशोधन हुआ था जिसके तहत नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, ठीक। और इसमें कितने अधिनियम है? दो सौ चौरासी। क्वेश्चन एक बार आया हुआ है कि नौवीं अनुसूची में कितने अधिनियम है, तो दो सौ चौरासी। कितने? दो सौ चौरासी अधिनियम है। ये याद रखिएगा कि दो सौ चौरासी अधिनियम है। कितने? दो सौ चौरासी अधिनियम है, ठीक। ये हो गया आपका भूमि सुधार। इसी में एक था कि 11 जनवरी 2007 को जो है सर्वोच्च पीठ ने यह कह दिया था कि अगर मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो इसमें क्या किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। इसमें हमारे भूमि सुधार अनुसूची में, ठीक है, भूमि सुधार संबंधित जो अनुसूची है इसमें संशोधन किया जा सकता है। अब हम आते हैं दसवीं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पुटअप होते हैं क्योंकि उन्नीस सौ जो है उन्नीस सौ चौरासी बयासी के बाद से जो है ये दल बदल कानून लाना सरकार की मजबूरी हो गई, क्योंकि हरियाणा गवर्नमेंट में मैं नाम तो नहीं लूंगा, वहां पे क्या हुआ कि वहां पे दल इतना तेजी से मतलब हफ्ते भर में जो है एक एक दिन में दल बदले जा रहे थे कि जो है कोई कभी किसी दल में जा रहा है, कोई किसी किसी दल में जा रहा है। तो उसी को देखते हुए सरकार ने 1985 में जो है दसवीं अनुसूची जोड़ी और वो कौन से संविधान संशोधन, बा-, बावनवें, फिफ्टी टूवां जो अमेंडमेंट किया उसमें जो है दल बदल कानून को लेके आई। कौन सा कानून लेके आई? दल बदल कानून। किस अनुसूची में है? दसवीं अनुसूची में है। कौन सा संविधान संशोधन है? बावनवां संविधान संशोधन है। कब हुआ बावनवां संविधान संशोधन? उन्नीस सौ पचासी में हुआ। यहां से इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, इससे ज्यादा आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि बानवां संविधान संशोधन कब हुआ, तो उन्नीस सौ पचासी में यह क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए मैं बता, दल बदल कानून दसवीं अनुसूची, ठीक। तो ये दसवीं दल बदल कानून का संशय ये है कि कोई भी पार्टी का कोई भी कभी भी दल नहीं बदल सकता। अगर कोई किसी पार्टी से, भाजपा से कोई विधायक हो गया और सोचे कांग्रेस में चला जाए तुरंत, तो वो बिना उसकी क्या होगी, बिना अनुमति के, बिना अनुमति के किसके, अपने राज्य विधानसभा के जो स्पीकर होते हैं उनकी अनुमति के बिना या नियम कानून जो बने हुए हैं उसके अंतर्गत बिना आए हुए वो अपने दल को बदल नहीं सकता है। अगर वो बदलेगा तो उसका क्या होगा, उसके जो पद है उसको समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक है, तो दल बदल कानून इसी से संबंधित है, मगर वो उतना गहराई से क्वेश्चन नहीं पूछेगा वनडे में। वनडे के लिए इतना सफिशियंट है कि दसवीं अनुसूची, बानवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी, दल बदल कानून दसवीं अनुसूची का विषय। अब हम चलते हैं ग्यारहवीं पे। तो हमारा देखिए यहाँ दल, देखिए दल बदल को हमने दलदल लिख दिया क्योंकि पढ़ने में भी एक इंटरेस्ट होना चाहिए, है ना। हम हर चीज को हर एक फॉर्म में दलदल इसीलिए लिखा कि आपको भी इंटरेस्ट आएगा दलदल क्या होता है, तो थोड़ा सा दिमाग पे रहेगा दलदल, दलदल जमीन होती है, तो दलदल से आपके दिमाग पे दलदल शब्द रहेगा, दल बदल आप उसको तुरंत स्ट्राइक कर जाएगा। ऐसी चीजें ही आपको स्ट्राइक करती हैं पेपर टाइम में। अब आते हैं पंचायतों पे। तो पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित क्या है कि इसमें क्या हुआ कि ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया। कब जोड़ा गया? तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में। तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, कब हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। और उसी के अंतर्गत जो है हमने पंच, जो है हमारे संविधान में पंचायती राज संस्थान से संबंधित विषय को जोड़ा गया। और इसमें जानते रहिए कि पंचायतों को उनतीस विषयों पर नियम या कार्य करने का अधिकार दिया गया। कितने विषयों पे? उनतीस विषयों पे जो है नियम कानून बनाकर पंचायतें काम कर सकती हैं। ये ग्यारहवीं अनुसूची का विषय था। ठीक, अब हम आते हैं बारहवीं पे। बारहवीं क्या है? नगर पालिकाओं के लिए शहरों में होती है नगर पालिकाएं। ठीक है, तो नगर पालिकाओं का जो आया वो चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में ही हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में। दो संविधान संशोधन देखिए, मैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ और चौहत्तरवां भी संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। और नगर पालिकाओं को, नगर पालिकाएं कहाँ होती हैं? कस्बों या बड़े शहरों में होती हैं। और गाँव में क्या होती है? कस्बों, छोटे कस्बों में क्या होती है? नगर पंचायतें होती हैं। अभी देखिए आपकी चार नगर पंचायतें और जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने जोड़ दी हैं। तो उसी तरह जो है आप कमेंट में बताइए कितनी जो है नगर पालिकाएं हैं हमारे और कितनी महानगर पालिकाएं हैं हमारे जो है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन जब हुआ तो कब? उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। नगर पालिकाओं को उसमें 18 विषयों पे कार्य करने की शक्ति प्रदान की गई। 18 विषयों पे ये जो है कार्य कर सकते हैं। 18 विषय इनको नगर पालिकाओं को दिए गए। जैसे साफ सफाई होता है ना, जैसे इंदौर नगर पालिका है, महानगर पालिका भी उस समय है, तो वो क्या है, उनको साफ सफाई से रिलेटेड कामों को दिया गया। स्वच्छता के ऊपर उनको अवार्ड मिला कि वो भारत की सबसे स्वच्छ महानगर पालिका हैं। तो इस तरीके से हमारी बारह की बारह अनुसूचियां जो हैं वो समाप्त हो गई। तो एक बार मैं रिपीट कर देता हूं कि पहली अनुसूची में क्या था, देखते रहिए आप लोग। आठ अनुसूचियां इधर जो मूल संविधान में थी आठ की आठ हो यहाँ पर हैं, और चार जो बाद में जोड़ी गई, प्रथम संविधान संशोधन, उसके बाद बानवा संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन। यहाँ से क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं तो याद रखिएगा, इस सरणी को भी याद रखिएगा। पहली जो है अनुसूची क्या है, राज्य एवं संघ। इसमें राज्य और संघ की बात की, किसी का दायरा बढ़ाना घटाना इससे संबंधित है राज्य अनुसूची के विषय में। उसके बाद प्रतिष्ठित, हमने आपको बताया कि जब कभी भी राज्य और संघ होगा तो क्या होगा, प्रतिष्ठित पदाधिकारी होंगे, वो क्या करेंगे, दूसरे में आते हैं, वो क्या होंगे, वो शपथ लेंगे। शपथ में क्या शब्द बोलेंगे, क्या किस किस की शपथ लेंगे, इसकी बात तीसरी अनुसूची में कर जाती है। तो पहली दूसरी तीसरी एक दूसरे से क्या है, एक दूसरे से संबंधित है। उसके बाद आती है चौथी, सीटों का आवंटन कहां पे, राज्यसभा में, कहां से राज्य विधानसभाओं से, कहां पे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के, यहां से सीटों का क्या होगा, आवंटन की बात की जाती है किसमें, चौथी अनुसूची में। अब पांचवी अनुसूची आती है, पांचवी अनुसूची और छठवीं छठवीं अनुसूची को आप क्या करोगे, साथ मिला के पढ़ोगे। पांचवी अनुसूची में एससी एसटी के क्षेत्रों के प्रशासन और उपबंध की बात की गई है, पूरे भारत में उनके शासन और प्रशासन के उपबंध की बात की गई है किसमें, पांचवी, पूरे भारत की जब बात की जाएगी तो पांचवी अनुसूची आएगी। और जब चार राज्यों का एटीएम, एटीएम स्क्वायर की बात की, एटीएम का इसका मतलब है आ, आपका आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा की अगर बात की जाएगी तो वो क्या हो जाएंगे, तब आपकी जब हो जाएगी छठी अनुसूची की बात की जाएगी। बस इतना याद रखिएगा, चार राज्यों एटीएम को याद रखिएगा, कभी नहीं भूलेगा आपको कि इसमें। अब आप आते हैं सातवीं अनुसूची। सातवीं अनुसूची जो है शक्ति के विषय में बात की, शक्ति का विभाजन संघ, राज्य और समवर्ती सूची की इसमें बात की गई। संघ के पास अट्ठानवे विषयों पर अधिकार है नियम कानून बनाने का, राज्य के पास इकसठ विषयों पर और सम, समवर्ती सूची में जो है दोनों के पास मिलकर बावन विषयों पे कानून बनाने का अधिकार है। फिर आती है आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची हमारी क्या आती है, इसमें क्या है, चौदह भाषाएं थी, उसके बाद क्या हुई, बाईस भाषाएं जोड़ी। बीसवीं नंबर की भाषा संथाली है, बाईसवीं नंबर की भाषा बोरो है। सबसे पहली भाषा जो ऐड हुई थी वो सिंधी है 1967 में। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में चार भाषाएं, उसके बाद 2004 में चार भाषाओं को जोड़ा गया था। ये चीजें आप भूलिएगा एकदम भी नहीं कि बानवे में कोकड़ी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया था। उसके बाद जो है दो हज़ार चार में किसको जोड़ा, मैथिली, संथाली और डोगरी और बोडो को जोड़ा गया था। अब हम आ जाते हैं, ये आठ की आठ हमारी सूची जो मूल संविधान में थी, ये अनुसूचियां बनी थी, आठ की आठ हमारी क्या होगी, खत्म हो गई। अब हम आते हैं बाकी बची चार, जो प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया उन्नीस सौ इक्यावन में। इसमें दो सौ चौरासी अधिनियम थे। इस ये किससे संबंधित, भूमि सुधार के, भूमि सुधार से संबंधित है, ठीक है। इसमें कितने हैं, दो सौ अधिनियम दिए गए हैं, ठीक है। इसमें भी अब क्या किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। कब से? 2007 के बाद से, उसके पहले इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता, याद रखिएगा। तो पूछा जा सकता है कि दो हज़ार सात कब से जो है नौवीं अनुसूची में संशोधन किया जाने लगा है, तो 2007 के बाद है। केशवानंद भारती वाद आपको याद होगा, ठीक है, उसके बारे में विस्तार से चर्चा होगी। केशवानंद भारती वाद जो है इसी से संबंधित है। उसके बाद आता है दसवीं अनुसूची, बानवे संविधान, बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में हुआ, उसमें दल बदल कानून से संबंधित अधिनियम बनाया गया, वो किससे संबंधित है? दसवीं अनुसूची से संबंधित है। दल बदल कानून, दसवीं अनुसूची, बानवे संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी, बस इतने ही आप याद रखिएगा, इससे ज्यादा आपको याद करने के लिए वनडे में कुछ नहीं आएगा। पंचायती राज की बात करते हैं, ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज संस्थानों से संबंधित है। इसमें क्या बात की जाती है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में उनतीस विषय, विषयों की संख्या याद रखिएगा, पंचायतों को उनतीस विषय पे कार्य करने का अधिकार मिला हुआ है और ग्यारहवीं अनुसूची ये बनी, ठीक, कौन से? तिहत्तरवें संविधान संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। अब हम आते हैं बारहवीं अनुसूची, जो लास्ट अनुसूची है, जो इसके बाद कोई भी अनुसूचियां नहीं है, ठीक, वो कौन सी? नगर पालिका के लिए उपबंध। चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में 18 विषय मिले हैं, पंचायतों को 29 विषय मिले हैं, नगरपालिकाओं को 18 विषय मिले। यही जो है हमारा पूरी की पूरी अनुसूचियां हैं और इससे बाहर वनडे में कहीं से कुछ नहीं आएगा, आप जान लीजिए, ठीक है ना। इसके साथ साथ इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते रहिए और अपना प्यार देते रहिए। Thank you very much.